हेलो एवरीवन, मैं Satyendra tiwari आप सभी का इस सेशन में स्वागत करता हूं। हम इधर लगातार Careerwill के अपने स्टूडेंट्स की Success स्टोरीज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं, क्योंकि ये स्टूडेंट्स आपके ही बीच से उठकर आए हैं और इनकी सफलता आपके लिए डेफिनेटली बहुत इंस्पायरिंग होने वाली है। तो आज इस कड़ी में हम मिलने वाले हैं एक ऐसे स्टूडेंट से जिन्होंने 21 साल की उम्र में 5 सरकारी नौकरियां क्लियर की हैं और ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है, ख़ास तौर पे ऐसे समय में जब ज़्यादातर स्टूडेंट्स फ्रस्ट्रेट होते हैं इस बात को लेकर के कि शायद पता नहीं कब नौकरी लगने वाली है, या वो एक अदद नौकरी के लिए बहुत परेशान होते हैं कि काश मेरी एक नौकरी लग जाए। लेकिन अगर आप सही डायरेक्शन में और सही अप्रोच से प्रिपरेशन करते हैं तो ये उपलब्धि आप पा सकते हैं। तो आज हम मुलाकात करने वाले हैं शिवम से, और शिवम अपनी जर्नी खुद आपके साथ शेयर करेंगे, जिससे आपको पता लगेगा कि भाई किस तरह का अप्रोच उन्होंने लिया इस सफलता को अर्जित करने के लिए, क्योंकि अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है 21 साल की उम्र में 5 सरकारी नौकरियां क्लियर करना।
मैं, मुझे ये लग गया कि नहीं, जॉब के पीछे भागने से कुछ नहीं होने वाला। ट्वेल्थ में मेरे 80% आए, that was also average marks.
Pressurise situation में आपकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं हो पाती।
नहीं, रिटन एग्जाम में प्रेशर क्रिएट हो जाता था, वो प्रेशर क्रिएटिंग प्रॉब्लम होती थी।
There are couple of students जिन्हें लगता है कि अगर वो बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो SSC नहीं करनी चाहिए,
And then I scored 161 marks.
कि भाई हर पैराग्राफ की थीम आपके दिमाग में रहे। सो शिवम, आपका स्वागत करते हैं हम और इस इंटरव्यू की शुरुआत करते हैं। शुरुआत मैं करना चाहूँगा आपके स्कूलिंग के दिनों से। आप अपने फॉर्मल इंट्रोडक्शन के साथ शुरू करके अपनी स्कूलिंग की जर्नी हमें बताइए।
मैंने टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों यूपी बोर्ड से किया एंड मैंने टेंथ कानपुर से ही किया था, जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ।
हम्म। हम्म।
एंड मेरे तब 84% मार्क्स आए थे, दैट वाज एवरेज। एंड फिर ट्वेल्थ मैंने एस्पायर किया एंड देन ट्वेल्थ भी यूपी बोर्ड से था। ट्वेल्थ में मेरे 80% आए, that was also average marks. And मेरा ऐसा था स्कूलिंग में काइंड ऑफ ये था कि मेरा maths, maths was strong, maths strong थी, बट इंग्लिश थोड़ा सा वीक चल रही थी उस टाइम। एंड जब मैंने आगे करना चाहा तो उन्होंने बोला कि, अ, मेरे घर पेरेंट्स ने बोला, जब ग्रेजुएशन की बात आई तो पेरेंट्स ने बोला, मैंने बोला बीएससी, तो उन्होंने बोला बीएससी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाएगा तुम्हारे लिए।
हम्म।
तो मैंने कहा, मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो उन्होंने बोला बीए के लिए, बीए एस्पायर करने के लिए बोला। मैंने कहा ठीक है, मैं बीए ज्वाइन करता हूँ। और उन्होंने बोला कि बीए के साथ साथ आप कोचिंग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की ज्वाइन कर सकते हो। तो मैंने कहा ठीक है, मैं, अ, इंटरेस्ट, अ, मैं उसमें देखता हूँ, अगर मुझे इंटरेस्ट आता है देन मैं उसको ज्वाइन कर लूँगा।
ओके।
देन
सो, स्कूलिंग में मतलब आपकी परफॉर्मेंस किस तरह की थी, कैसे थी टेंथ की जर्नी, ट्वेल्थ की जर्नी?
टेंथ वाज लाइक, uh, मैं एवरेज स्टूडेंट था वहाँ पे। मैं, uh, डेली अटेंड क्लास वगैरह अटेंड करता था, बट काइंड ऑफ थोड़ा सा था फोकस मेरा अच्छा था, बट वो क्या होता था जब एग्ज़ाम राइट होता था तो वो थोड़ा सा रिटन एग्ज़ाम में प्रेशर क्रिएट हो जाता था, वो प्रेशर क्रिएटिंग प्रॉब्लम होती थी। एंड then जब मैं ट्वेल्थ में भी गया तो वो थोड़ी सी बनी हुई थी वो चीज़, वो ट्वेल्थ में प्रेशर क्रिएटिंग थिंग्स थी, तो इस वजह से भी पेरेंट्स को लगा होगा कि नहीं प्रेशर उतना,
मतलब वैसे तो आप फोकस्ड थे लेकिन प्रेशर में परफॉर्मेंस थोड़ी सी गड़बड़ हो जाती थी।
प्रेशर प्रेशर में परफॉर्मेंस थोड़ा सा गड़बड़ हो जाती थी, उस वजह से मैं मार्क्स थोड़ा सा कम हो जाते थे।
हम्म। ओके।
तो एवरेज स्टूडेंट था, just because of that parents को लगा होगा कि नहीं उतना बेटर कर पाएगा, तो मैं बीए में मैंने एस्पायर किया,
ओके, बीए में आपने एडमिशन ले लिया।
एडमिशन लिया एंड साथ में कॉम्पिटेटिव एग्जाम की कोचिंग स्टार्ट कर दी।
ओके, सो शिवम, आपको कब लगा सरकारी नौकरी की तैयारी आपको करनी चाहिए और क्या मोटिवेशन था उसके पीछे? क्या आपको बताया गया था कि क्यों सरकारी नौकरी की प्रिपरेशन के लिए जाना चाहिए?
एक्चुअली जब सर मैंने जब ट्वेल्थ कंप्लीट किया तो मेरी फैमिली की इकोनॉमिक कंडीशन उतनी अच्छी नहीं थी।
ओके।
एक्चुअली मेरे फादर 2005 में नहीं रहे थे एंड आफ्टरवर्ड्स मेरे चाचा ने मुझे अपब्रिंग किया, मम्मी थी एंड चाचा ने मुझे अपब्रिंग किया एंड उस टाइम दादी भी थी मेरी।
ओह, we are sorry. हम्म।
तो चाचा ने जब मुझे किया एंड चाचा ने इस तरीके से किया कि जस्ट बिकॉज ऑफ मी उन्होंने मैरिज नहीं की।
ओह, ये ये बहुत बड़ी बात है कि मतलब आपकी परवरिश पे ध्यान देने के लिए उन्होंने अपनी शादी नहीं की।
He sacrificed.
चाचा जी का नाम क्या है?
जी अनिल खरे।
अनिल खरे जी, आपको बहुत बहुत नमन, बिकॉज आज के समय में ऐसा देखना बहुत मुश्किल है और मुझे लगता है कि शायद आपके चाचा जी ने जो किया उस चीज़ ने आपको एक ट्रिगर किया कि भाई मुझे मेहनत करनी चाहिए, परिश्रम करना चाहिए, अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहिए। क्या मैं सही हूँ इस आकलन में?
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली सर, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया एंड उनकी इस चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट किया कि कोई पर्सन इतना सेक्रीफाइस कर सकता है।
हाँ।
जिस टाइम मैं देखता था कि लोग एक साथ नहीं दे रहे दूसरे बंदे को, मैं फैमिलीज को देखता था, बट मेरे चाचा ने मेरे लिए बहुत बड़ा सेक्रीफाइस किया।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
उसने मुझे एक मोटिवेशन दिया कि नहीं, मैं एट दैट टाइम मैं डिटरमाइन हुआ कि नहीं मुझे अब ये करना है। और दूसरी चीज़ ये थी कि मेरी फैमिली में कोई भी गवर्नमेंट जॉब में नहीं था, गवर्नमेंट जॉब में नहीं था, स्टेबिलिटी थोड़ी सी स्टेबिलिटी की प्रॉब्लम थी, इकोनॉमिक इशू था जैसा मैंने आपको बताया।
हम्म। ओके। हम्म।
तो इस सब रीज़न थे कि मैंने मुझे गवर्नमेंट जॉब में मैं गया, गवर्नमेंट जॉब में गया। एंड देन जब मैं गवर्नमेंट जॉब में स्टार्ट करने जा रहा था, बट मैंने कहा मैं ऐसे तो नहीं कर सकता गवर्नमेंट जॉब स्टार्ट में प्रिपरेशन पहले मुझे जब तक इंटरेस्ट नहीं आएगा मैं प्रिपरेशन अच्छे से नहीं कर सकता। तो फिर देन मैंने उसके बारे में थोड़ा पढ़ा कि क्या चीज़ें हैं, क्या आस्पेक्ट्स हैं, क्या इसके आगे की फ्यूचर आस्पेक्ट्स इसमें क्या क्या मिलेंगे। तो
बिल्कुल, मैं यहाँ पे एक पॉइंट और ऐड करना चाहूँगा, क्योंकि अगर हम मिडिल क्लास की बात करें तो सबसे पहला जो सवाल मन में आता है वो यही आता है कि सरकारी नौकरी के बाद आपको स्टेबिलिटी मिलेगी और सिक्योरिटी मिलेगी। लेकिन मुझे लगता है कि जब आपने अपनी तैयारी की जर्नी शुरू करी तो आपने काफ़ी कुछ और एक्सप्लोर किया, बिकॉज इतनी कम उम्र में सिर्फ एक सरकारी नौकरी के लिए आपने प्रिपरेशन नहीं की, जर्नी के बाद आपका एक्सपीरियंस अलग रहा और आपका फोकस पूरी तरीके से लर्निंग के ऊपर रहा।
एब्सोल्युटली, मेरी कंप्लीट जर्नी मैंने वहाँ स्टार्ट तो ग्र-, अ, ग्रेज-, उसके लिए किया था कि मैं गवर्नमेंट जॉब मुझे मिलेगी, but after a small period of time मैं, मुझे ये लग गया कि नहीं, जॉब के पीछे भागने से कुछ नहीं होने वाला, नॉलेज गेन हो जाएगी तो ये जॉब्स भी क्लियर हो जाएंगी।
हम्म।
क्योंकि जो मैंने अभी तक मैंने एजुकेशन ली थी वो मुझे पता था कि एजुकेशन ले रहे हैं, एग्जाम क्लियर कर रहे हैं, वो ठीक है, बट एक एक्सप्लोर करना अपने आप को एक अलग चीज़ थी, पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करना, बस इम्प्रूव अगर नहीं करेंगे तो आप आगे कितना भी अच्छी जॉब ले लें बट आप सेटल नहीं हो पाएंगे वहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल, और ये बहुत वैलिड पॉइंट है जो, अ, शिवम ने अपने स्कूलिंग के दौरान कहा कि जिनका जो एक्सपीरियंस था कि भाई प्रेशराइज सिचुएशन में आपकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं हो पाती थी। And if we talk about any competitive examination, यहाँ पे वही टेस्टिंग होने वाली है that how do you perform in a pressurised situation, because हमेशा टाइम कम होता है, क्वेश्चंस ज़्यादा होते हैं। तो ये अप्रोच का पूरा फ़र्क है और I think आपने वो अच्छे तरीके से एक्सप्लोर किया, जो शायद बहुत सारे एस्पायरेंट को बड़ा लंबा समय लग जाता है। वो स्कूल की एजुकेशन जो उनकी नॉर्मल एकेडमिक्स है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन के अप्रोच का जो फ़र्क है, जो डिफरेंस है, वो समझ नहीं पाते। साल उनके ज़्यादा खर्च ख़राब होते हैं उस चक्कर में। तो ये अच्छी बात है कि आपने बहुत जल्दी उसको एक्सप्लोर किया।
जी, मैंने उसको, उनको लग, मुझे लगा कि नहीं एजुकेशन चल रही है वो ठीक है, एक एकेडमिक मेरे ग्रेजुएशन चल रहा था, मैंने कहा एकेडमिक ग्रेजुएशन चल रहा है that's okay, but मुझे मेरी पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करना है। Then मुझे लगा कि, अ, मेरी थोड़ी सी वीकनेस, जैसे मैंने आपको पहले बताई, इंग्लिश थी, तो मुझे लगा था कि इंग्लिश आगे बहुत काम आएगी, मुझे उसी टाइम समझ में आया था।
हम्म।
तो मैंने फिर इंग्लिश, मैं मैथ्स मेरी थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग थी तो मैंने दोनों को कंटिन्यू रखा। आफ्टरवर्ड्स मैंने गवर्नमेंट जॉब में ही मेरा एसएससी फर्स्ट एग्जाम मेरा एसएससी सीएचएसएल था।
सो शिवम, जैसे आपकी बात से लग रहा था कि अब धीरे-धीरे आपको लर्निंग में मज़ा आने लगा था, राइट? आप नई चीज़ें एक्सप्लोर कर रहे थे और वही कारण था कि आप इतने एग्ज़ाम्स क्लियर कर पाए। तो मैं जानना चाहूँगा कि कौन-कौन से एग्ज़ाम्स आपने क्लियर किए, क्या उनकी टाइमलाइन थी, जर्नी के बारे में थोड़ा सा बताइए।
सर, मैंने फर्स्ट टाइम मैंने एसएससी सीएचएसएल जब दिया था तो वो 2019 में जुलाई में दिया था, tier 1, and then I scored 161 marks.
हम्म। okay. Okay.
उसके बाद मैंने उसका टीयर 2 दिया, सितंबर में टीयर 2 था, तो मैंने टीयर 2, अ, एसए वगैरह जो होता है उसका मैंने एग्ज़ाम प्रिपेयर किया। मैंने खुद सेल्फ स्टडी की, थोड़ा पढ़ता गया, बुक्स पढ़ी एंड की कुछ अगर एसे के हिंट मिले, कुछ लेटर की, लेटर वगैरह की फॉर्मेशन एकदम करेक्ट होनी चाहिए, तो मैंने उस सब के बारे में पढ़ा। एंड then मुझे लगा कि यहाँ टीयर 2 हो गया, एंड then उसकी टाइपिंग बची थी, बट मैंने कहा कि अब एक एग्जाम एसएससी सीएचएसएल सिर्फ नहीं है, बहुत सारे एग्जाम्स है, तो उसके लिए एक्सप्लोर करना चाहिए।
हम्म।
तभी मेरे फ्रेंड, अ, मेरे फ्रेंड ने मुझे एक मतलब कैरियर के बारे में बताया, एंड then मैं कैरियर पे गया, मैंने थोड़ा सर्च वगैरह किया। Then मुझे सबसे फर्स्ट कोर्स मैंने, सबसे पहला कोर्स मैंने आपका ही खरीदा, English special batch.
okay.
English special batch जब मैंने खरीदा तो जब स्टार्ट किया बैच मैंने, मुझे फर्स्ट डे से ही ये लगने लगा कि कुछ बैच में ऐसा था फर्स्ट डे से ही जो हम लोग मिस करते आ रहे थे अभी तक, स्कूलिंग टाइम में मिस करते आ रहे थे, जस्ट लाइक फ्रेज वगैरह आपने बोला, तो उस चीज़ में हम लोग ने सीधा वर्ड के बाद सेंटेंस करते थे, वो फ्रेज वाला चीज़ थी वो मिस करते थे, रूल्स रटते वगैरह थे वो भी मिस करते थे।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें हमने, मैंने बहुत अच्छे से उसमें सीखी।
हम्म ओके।
उसके बाद मैंने वोकैब भी आपका लिया कि वोकैब बहुत, मेरी वोकैब थोड़ा सा वीक थी तो मैंने वोकैब भी लिया।
हम्म
एंड then vocab में जब ये चीज़ समझ में आई कि नहीं, सिनोनिम एंटोनिम्स वगैरह रट के नहीं होते, वो चीज़ समझनी पड़ेगी, समझ के, और मुझे बहुत अच्छे से रूट वर्ड्स वगैरह से बहुत अच्छे से समझ में आया, तो मुझे लगा कि नहीं अब कुछ लर्न कर रहा हूँ मैं, नॉलेज गेन हो रही है।
ओके।
एंड देन उसके बाद
हम्म टेक्निकल एस्पेक्ट ऑफ वोकेबलरी सीखी आपने।
यस एब्सोल्युटली। तो उसके बाद मैंने कंप्लीट किया, मेरा ट्वेल्थ, मेरा वो सी एच एस एल कंप्लीट हुआ। फिर मैं पढ़ता चला गया कंटिन्यूसली, क्योंकि कोई एग्जाम उस टाइम थे नहीं। एंड देन सडनली कोविड आ गया, सडनली कोविड आ गया एंड तब भी मेरी प्रिपरेशन जारी थी, ऐसा नहीं था कि मैं रुक गया था, मैं कोर्सेज बाय कर रहा था एंड कर पढ़ता जाता।
ओके।
गगन सर का भी बीच में मैंने मैथ्स का लिया थोड़ा, और मेरी मैथ्स अच्छी थी तो मैंने कहा और अच्छे से पढ़ता हूँ चीज़ें, कॉम्पिटिटिव लेवल की अपने आप को बनाता हूँ, कॉम्पिटिटिव लेवल पर बनाता हूँ, बिल्डअप करता हूँ।
बिल्कुल।
तो मैंने वो कोर्स भी लिया, मैंने उसको पढ़ा। एंड आफ्टर लॉकडाउन मेरा पहला एग्जाम अगेन सी एच एस एल था। अगेन सी एच एस एल जब आया तो मैंने उस वो भी दिया, वो भी क्लियर हुआ। वो क्लियर होते ही उस दो सी एच एस एल क्लियर हो चुके थे,
यानी दो सी एच एस एल अभी तक क्लियर हो गए आपके, और अभी आप अपने ग्रेजुएशन के सेकेंड ईयर में थे।
या सेकेंड ईयर में था।
ओके।
तो उसके बाद मैंने कंप्लीट ये चीज़ कंप्लीट की। तभी मुझे बैंकिंग, मैंने जब लॉकडाउन था तो मुझे ये चीज़ लगी कि मैं पढ़ तो रहा हूँ, बट ये चीज़ आ रही थी कि कुछ और किया जाए, कुछ और पढ़ा जाए, कुछ नया पढ़ा जाए।
बिल्कुल।
एसएससी की तरफ बढ़ रहा था बट कुछ और नया पढ़ा जाए। तब मैंने बैंकिंग के बारे में चीज़ें देखी, बैंकिंग के बारे में पता किया, तो फिर मैंने बैंकिंग स्पेशल, मैंने कहा थोड़ा सा और अच्छी चीज़ है ये, थोड़ा और एक्सप्लोर किया जाएगा इस फील्ड में। मैंने फिर आपका बैंकिंग स्पेशल लिया और एक टेस्ट सीरीज़ वगैरह ली और चैनल्स की, उसमें मैंने टेस्ट सीरीज़ वगैरह लगाई। फिर मुझे पता चला कि नहीं, ये फील्ड जो है ये थोड़ा सा और एक्सप्लोर कर रही है, आपके और पर्सनैलिटी को इम्प्रूव कर सकती है ये चीज़ें, आपकी एजुकेशन नॉलेज सबको इम्प्रूव कर रही है।
बिल्कुल।
फिर मैंने उसमें आगे पढ़ा, मैंने इंग्लिश स्पेशल पढ़ा एंड देन सडनली मैंने एक बैच लिया सर का, तो मैंने डीआई वगैरह पढ़ी। मैं बुक ई बुक्स कंटिन्यूसली लगाता था डेली।
क्योंकि बैंकिंग का जो लेवल है वो एसएससी से एक लेवल अप आ जाता है और आप और एक्सप्लोर करते हैं। नहीं तो ये मतलब ये सजेशन आई थिंक सभी एस्पायरेंट्स के लिए है, और मैं बार बार अपनी क्लासेस में भी बोलता हूँ कि अपने पोर्टफोलियो को हमेशा ही डाइवर्सिफाइड रखिए। एप्टीट्यूड वही है, वही आपको वर्बल एबिलिटी मतलब इंग्लिश, क्वांटिटेटिव एबिलिटी, रीजनिंग, वही चीज़ें हर एग्जाम में पूछी जा रही हैं, बस थोड़ा अप्रोच अलग हो जाता है, पूछने का लेवल अलग हो जाता है।
बिल्कुल। तो मुझे कहा कि मुझे मेरे फ्रेंड्स ने भी कहा कि तुम एसएससी में चल तो रहे हो, ठीक है, एसएससी एचएल पीछे लाइंड अप हो चुका है, आगे भी लाइंड अप है, तुम क्यों चेंज करो? मैंने कहा जस्ट फॉर ब्रेनस्टॉर्मिंग, थोड़ा सा ब्रेन बूस्ट होगा, अच्छा रहेगा ये।
बिल्कुल।
तो मैंने वहाँ से प्रिपरेशन स्टार्ट की बैंकिंग की भी, और नए नए एस्पेक्ट्स इंग्लिश में खुल के आए कि डब्ल्यू पी एम क्या होता है, जैसा आपने कि बताया था वर्ड पर मिनट पढ़ने मेरी स्पीड बढ़ी।
हम्म।
मैंने चीज़ होते देखा कि न्यूज़पेपर जो मैं पहले पढ़ रहा, तीन दिन मेरा न्यूज़पेपर चल रहा है, वो अब एक एक दिन में ख़त्म हो रहा था।
हम्म।
वो एक एक दिन में जब ख़त्म हो रहा था तो मुझे लगा कि नहीं, इंप्रूवमेंट दिख रहा है मुझे। देन मैंने फिर उसके बाद और प्रोसेस किया, उसके बारे में और डीप की, एंड फाइनली मैंने फर्स्ट उसके बाद एग्ज़ाम्स लाइंड अप होते गए सारे, क्योंकि कोविड ख़त्म हो चुका था। तो फॉर्म आया, आईबी का भी फॉर्म आया, मैंने वो भी फिल किया।
अच्छा।
एनटीपीसी का मैं सीएचएसएल से टाइम ही भर चुका था उस टाइम। तो उसके बाद मैंने इसका टाइपिंग का टाइम भी आ चुका था, मैं टाइपिंग भी कंटिन्यूसली प्रैक्टिस कर रहा था।
ओके।
टाइपिंग कंटिन्यूसली
मतलब पूरी मल्टीटास्किंग चल रही थी आपकी, हैं, जहाँ तीर लग जाए निशाने पे।
प्रैक्टिस चल बिल्कुल बिल्कुल, नॉलेज पूरी गेन हो रही थी वेरिड फील्ड से।
तो आईबी में भी आपका प्री क्लियर हुआ, मेंस
प्री क्लियर हुआ एंड मेंस मैंने दिया, मेंस का रिजल्ट है अभी।
अवेटेड है अभी। ओके।
एंड एनटीपीसी
मतलब कहीं भी ब्रेक नहीं लगा आपका, मतलब पहले अटेम्प्ट में ही प्री क्लियर हो गया, जिनके रिजल्ट आ गए आ चुके हैं, बाकी सारे प्रोसेस में।
जी जी देन मैंने एनटीपीसी भी दिया, वो एग्ज़ाम भी अच्छा गया। उसके बाद सीएचएसएल, फिर आया आईबीपीएस का टाइम, रिफॉर्म ओपन हुआ, मेरी जस्ट एज कंप्लीट हुई, मैं तैयार था पहले से, बिकॉज ये था कि आ, मैंने जब वैसा लॉकडाउन से पहले मैंने ब्रेनस्टॉर्मिंग के लिए पढ़ा था, बट मैं फिर भी तैयार था थोड़ा सा।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने फॉर्म फिल किया, सब लोग कह रहे थे कि फॉर्म फिल तो कर रहे हो, पेपर देने में तुमको कॉन्फिडेंस है कि नहीं है। मैंने कहा नहीं मैं दूंगा, मेरे से इतना कॉन्फिडेंस है कि मैं प्री निकाल के मेंस में बैठूंगा।
हम्म।
एंड देन प्री में मैंने अटेम्प्ट किया एंड प्री क्वालिफाई किया मैंने विद गुड मार्क्स।
हम्म।
उसके बाद मैं मेंस पे आया, मेंस मैंने मेंस मैंने दिया। मेंस एक्चुअली थ्री थ्री आवर्स का होता है, वो थोड़ा सा हेक्टिक था क्योंकि सीजीएल में मैं जिस चीज़ की तैयारी कर रहा था एसएससी सीएचएसएल सीजीएल में, उसमें फर्स्ट तो वन आवर का था एंड सेकंड सिर्फ टू टू आवर्स के डिवाइडेड थे, तो ये थ्री आवर्स का मेरे लिए एक चैलेंज था।
बिल्कुल। इन वन गो थ्री आवर्स बैठना, ब्रेन स्टॉर्मिंग करना, वो उसके लिए तैयारी बहुत चाहिए।
बिल्कुल। तो फिर वो फिफ्टीन ट्वेंटी डेज में मैंने करंट अफेयर्स वगैरह कवर अप की एंड देन उस एग्जाम को मैंने क्लियर किया।
हम्म।
फिर इंटरव्यू लाइंड अप था। अब इंटरव्यू में क्या था, मेरे लिए एक थोड़े हेजिटेशन थी कि मैं स्टार्टिंग से इंटरव्यू से थोड़ा हेजिटेट करता था, जो कि यूपी बोर्ड का होने
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हमारे सारे जो हिंदी भाषी स्टूडेंट्स हैं उनको इस चीज़ से बहुत डर लगता है कि मतलब जब वो इंटरव्यू का फेज़ है, और बहुत सारे इसीलिए बैंकिंग में जाते भी नहीं हैं इस डर की वजह से भी।
इंटरव्यू फेस करना है। तो मैंने जब इंटरव्यू फेस किया, मैंने इंटरव्यू में आपसे सजेशन भी लिया।
हाँ, मुझे याद है हमारी फ़ोन पे कुछ आई थिंक पैंतीस चालीस मिनट बात हुई थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो वो काफ़ी हेल्पफुल था जब आपने बोला कि एकेडमिक्स वगैरह पढ़ लो, तो मैंने वो भी चीज़ें पढ़ी, सब अपने बैंकिंग भी पढ़ के गया था मैं उस टाइम।
फिर मार्च में इंटरव्यू हुआ एंड then interview में मेरा उन्होंने एग्जैक्टली वही चीज़ एकेडमिक्स उन्होंने स्टार्ट किया। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन ही मेरा एकेडमिक्स ही था। तो
मैंने इसीलिए आपको सजेस्ट किया था क्योंकि आप बिल्कुल फ्रेशर थे। आप शायद मान लो वर्क एक्स लेके जाते तो शायद आपके वर्क एक्सपीरियंस से भी क्वेश्चन पूछे जाते, तो एकेडमिक्स का ब्रशअप करने का फ़ायदा आपको मिला वहाँ।
बिल्कुल बिल्कुल मिला।
हम्म।
तो मैंने एकेडमिक्स से उनका बाकी वो आंसर्स वगैरह किए एंड then उन्होंने बैंकिंग से मुझसे थोड़ा बहुत पूछा एंड इंटरव्यू एंड अप हुआ। उसके बाद वो रिजल्ट मेरा प्री मेंस निकला तो मुझे कॉन्फिडेंस आ चुका था। एंड then interview का रिजल्ट जब अप्रैल में आया and then I qualified that also. तो वो चीज़ कॉन्फिडेंस मैंने आपको कॉल किया।
मुझे याद है फिर आपने तुरंत कॉल किया था मुझे।
तो वो एक चेंज था कि मैंने जिस जर्नी को शॉर्ट टर्म में स्टार्ट किया, जो मैं एसएससी कर रहा था, वहाँ से मैं शिफ्ट हुआ जस्ट बिकॉज ऑफ दैट कि नॉलेज गेन करने के लिए।
हम्म।
वो नॉलेज गेनिंग इतनी मुझे प्रॉफिटेबल हो गई कि I got the job of a PO.
हम्म। हम्म। आपका I B P S P O में सिलेक्शन हो गया। और मैं आपको बता दूं, शिवम इस समय अभी गुड़गांव में शिवम की ट्रेनिंग चल रही है एंड आई थिंक नाइन्थ सितंबर को वो कंप्लीट होने वाली है। तो बहुत बहुत बधाई आपको इस उपलब्धि के ऊपर।
तो इस वजह से मेरा ये कंप्लीट हुआ। एंड देन अब आगे और भी competitive exams, competitive exams for knowledge मुझे अब आगे एस्पायर करने हैं।
बिल्कुल, अभी जो अभी आपकी जो उम्र है वो सिर्फ 21 इयर्स है और इस उपलब्धि को आपने प्राप्त किया। और मैंने उस समय भी आपको ये कहा था कि ये आपके लिए पहला स्टेप है, यहाँ पर रुकना नहीं है हमें। अगर आपको बैंकिंग में जाना है तो आप आरबीआई ग्रेड बी ऑफिसर को ध्यान में रख के करें। एसएससी की भी जर्नी शुरू हुई है, मतलब जहाँ बेहतर अपॉर्चुनिटी मिले काम करने की, सीखने की और आगे बढ़ने की, वहाँ पे हमें अपना कदम जमाना है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो सर वही चीज़ मैं आगे अब उसके लिए एस्पायर करूंगा, बाकी चीज़ें कोर्सेज वगैरह बाय करके उसको पढ़ूंगा अब आगे। मैं ऐसा नहीं कि स्टडी रोक दूंगा, ये तो हो ही नहीं सकता बिल्कुल। मैं उस चीज़ को कंटिन्यू फ्लो में जारी रखूंगा।
सो, uh, शिवम, जैसे आपने एसएससी से अपनी जर्नी शुरू की, प्रिपरेशन की, और uh, सबसे पहली जो आपको जॉब मिल रही है वो बैंकिंग में मिल रही है, आप I B P S P O select हुए, आपकी ट्रेनिंग चल रही है इस समय।
Yes yes.
तो आपने ये दोनों जर्नी देखी है, तो ये जो सवाल है मैं मतलब स्टूडेंट्स के पर्सपेक्टिव से आपको पूछना चाहता हूँ कि जो एसएससी के स्टूडेंट्स होते हैं वो कई बार बैंकिंग के प्रिपरेशन को लेकर स्केप्टिकल होते हैं। There are couple of students जिन्हें लगता है कि अगर वो बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एसएससी नहीं करनी चाहिए। तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्या अप्रोच में फ़र्क है, और जो हमारे तीनों एरियाज़ हैं प्राइमरीली वर्बल एबिलिटी यानी इंग्लिश, रीजनिंग एंड क्वांट, इनके प्रिपरेशन में क्या फ़र्क है? जाहिर तौर पे फिर वहाँ पे करंट अफेयर्स आ जाता है, बैंकिंग अवेयरनेस है, जनरल अवेयरनेस है, तो थोड़ा सा इस जर्नी के बारे में आप एक्सप्लेन करिए, प्रिपरेशन की, SSC versus banking.
एक्चुअली actually difference subject wise subject चलता है। अब जैसे रीजनिंग में जब आते हैं, रीजनिंग में क्या होता है कि डिफरेंस थोड़ा सा ड्रास्टिक डिफरेंस आता है जब चीज़ें आती हैं पजल एंड पजल आती है, जब उसमें पजल आती है बट कवर अप करने के लिए कुछ इजी चीज़ें भी आती हैं।
हम्म।
जैसे वहाँ पे उसमें SSC में वगैरह में क्वेश्चंस क्या होते थे कि आपके थोड़ा नॉन वर्बल भी आ गए, वर्बल भी आ गए, मिक्सअप होता था, मिक्सडअप होता था, सीरीज हो गई एंड डेट वगैरह, कैलेंडर वगैरह के क्वेश्चंस आ गए।
हम्म।
यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पे चीज़ आएगी, पजल आ गई, पजल एक मेजर पोर्शन कवर करता था वो, चाहे प्री में हो चाहे मेंस में हो।
बिल्कुल। आपकी रीडिंग प्रोवेस बहुत अच्छी होनी चाहिए, रीडिंग पावर को टेस्ट करता है।
जी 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 जी। और मैंने वो रीडिंग प्रोसेस आपके बैच से ही मैंने सीखा कि वो रीडिंग वो जो इंग्लिश में थी कॉम्प्रहेंशन पढ़ने के लिए, वो चीज़ वही थी।
हम्म।
एंड उसने मुझे जल्दी माइंड को अपने फास्ट कराया, प्रोसेसिंग फास्ट हुई कि नहीं इस चीज़ को जल्दी समअप करो और क्वेश्चन को सॉल्व करो।
हम्म। हम्म।
तो वो चीज़ मुझे हेल्प की, मैंने प्रैक्टिस में कंटिन्यूसली कर ही रहा था। फिर डिफरेंस वहाँ आया, रीजनिंग में ये आ गया, मैथ्स में मेन डिफरेंस मेंस में आता है जब डीआई आ जाती है, बिकॉज यहाँ डीआई आएगी, सिंगल डीआई, डबल डीआई, कभी रेयर केसेस में ट्रिपल डीआई वगैरह आ जाती है।
हम्म। बिल्कुल।
और जब डीआई विद अर्थमेटिक आती है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तब होती है, बिकॉज अगर अर्थमेटिक के कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है और तो फिर आप डीआई कर नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
और अगर डीआई के concepts clear in the sense अगर आपके कैलकुलेशन वगैरह थोड़ा सा भी वीक है तो वो प्रॉब्लम ये आती थी कि आप सॉल्व नहीं कर पाओगे, आपको आता तो है अर्थमेटिक बट सॉल्व नहीं कर पाओगे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और दूसरा एक बेनिफिट ये था कि यहाँ पे एडवांस एडवांस मैथमेटिक्स नहीं आती है, सिर्फ अर्थमेटिक आती है।
हम्म।
अर्थमेटिक में अगर आपको एक बार अर्थमेटिक आ गई, आपको डीआई में बहुत हेल्प मिल सकती थी उससे, तो वो भी एक बेनिफिट था। फिर अब जब इंग्लिश की बात आती थी तो इंग्लिश में ये था कि थोड़ा सा साइज का चेंज आ गया कि कॉम्प्रहेंशन वहाँ जो होता था दस लाइन का अगर है तो यहाँ हो सकता है बीस तीस पैंतीस लाइन तक का कॉम्प्रहेंशन हो।
हम्म।
पूरा पढ़ने में आपको पेशेंस एक चीज़ होती है ना, पेशेंस आप पढ़ रहे हो, कंक्लूड कर रहे हो पूरी चीज़ें, क्योंकि आपके पास दोबारा पढ़ने का टाइम है ही नहीं वहाँ पे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
बीस मिनट में प्री में पैंतीस क्वेश्चन करने हैं एंड मेंस में फोर्टी मिनट्स में थर्टी फाइव क्वेश्चन करने हैं बैंकिंग में, तो वो एक चेंज था। तो उसको कवर अप करने के लिए आपको ये करना पड़ेगा कि आप अपनी रीडिंग हैबिट बढ़ाइए। जो चीज़ें आप बुक्स रीड कर रहे हैं, आप एक टारगेट बना सकते हैं कि हमने इतने टाइम में ये इतने पेजेस पढ़ लिए।
बिल्कुल।
फिर ये देखिए कि आपको उसमें समझ में कितना है। जैसा कि आप बताते हैं कि रीडिंग के लिए आपने बहुत हेल्प की कि इस तरीके से उसका नोट्स बनाइए, नोट्स वगैरह क्लियर करिए, उससे जल्दी क्लियर होगा।
जो माइंड मैपिंग टेक्निक्स हैं कि भाई हर पैराग्राफ की थीम आपके दिमाग में रहे पढ़ने के साथ साथ।
माइंड मैपिंग, जी एग्जैक्टली वही चीज़।
हम्म।
तो वो चीज़ें, उन चीज़ों ने बहुत हेल्प की मुझे पर्सनली, मुझे बहुत हेल्प की। और उसके बाद बात जब इंटरव्यू की आती है, बिकॉज SSC में तो इंटरव्यू है नहीं, बैंकिंग में इंटरव्यू है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो बैंकिंग में क्या होता है ना, इंटरव्यू में एक सॉफ्ट स्किल्स जब होती हैं आपकी चाहिए होती, बहुत नीडेड होती है इसमें।
बिल्कुल।
पेशेंस, आपको कैसे बैठना है, कैसे चीज़ें करनी है, सब कुछ उसमें आपका सामने होते हैं एग्जामिनर्स, वो जो भी इंटरव्यू इंटरव्यू टेक करेंगे वो उनको पता है कि आप किस बैकग्राउंड से बिलोंग कर रहे हो, उनको सब कुछ पता है, वो तुरंत आपको पहचान लेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसने भी मेरा एक्चुअली हेजिटेशन था थोड़ा, वो मैंने आपके उससे सीखा, लाइफ लेसन्स वगैरह, जैसे आप कॉम्प्रिहेंशन वगैरह में पढ़ाई के साथ साथ life yes yes and banking special में भी बहुत अच्छा था।
हम्म। बिल्कुल, कॉम्प्रिहेंशन बैचेस में तो ज़्यादा ज्ञान होता है उसका। बिल्कुल।
बैंकिंग स्पेशल में भी वो चीज़ आई कि लाइफ के बारे में थोड़ा पता चला, चीज़ें मतलब एक
क्योंकि आ, मतलब यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा ये ये बैंकिंग वाले बहुत सारे स्टूडेंट्स की दिक्कत है कि वो बेचारे प्री क्लियर कर लेते हैं, मेंस क्लियर कर लेते हैं, लेकिन जो जो तीसरा स्टेज है इंटरव्यू का, और अगर आप S B I P O की बात करो तो वहाँ जी डी भी आ जाती है, वहाँ जाके बैरियर आ जाता है, रुक जाते हैं बच्चा, और फिर उसका वो जो पीछे के आठ नौ महीने की एक साल की मेहनत होती है ना, वो ख़राब होती है। दैट इज़ वाई अपने बैंकिंग स्पेशल बैच में ये मैं बार बार बोलता हूँ कि आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस ज़रूर करें, because that is the third stage of selection process. If you are not good in communication skills, not good in inter interpersonal skills, या कंटेंट कैसे क्रिएट करना है वो नहीं पता होता, जैसे हमने कंटेंट क्रिएशन मेथड्स भी डिस्कस की थी कि ना प्रेशराइज सिचुएशन जो अलग अलग मेथड्स हैं कि आपको एक टॉपिक दिया जाए आप कैसे सोचोगे, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बिल्कुल।
डेफिनेटली ये चीज़
और अच्छी बात है कि आपने ध्यान दिया तभी।
जी, तो वो मैंने उस चीज़ से सीखा और मैं सबको यही बोलूँगा कि आप एक इंटरव्यू को लेके ऐसा मत जाइए कि इंटरव्यू सिर्फ एक बहुत स्ट्रिक्ट होने वाला है, समथिंग लीनियंट, सब कुछ लीनियंट, बस ये कि नॉलेज आप उस चीज़ की गेन कर लीजिए पहले, जो आप करके आए हो, जो आप कर रहे हो, वो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल
उससे बड़ी चीज़ इंटरव्यू में कुछ नहीं मिलेगी। मुझे थोड़ा सा हेजिटेशन होता था, बट मैंने जी
बिल्कुल बिल्कुल। आप जहाँ से आ रहे हो और जहाँ जाना चाहते हो, इन दोनों का अगर आपको ज्ञान है अच्छे तरीके से और आप कुछ ब्लफ नहीं कर रहे, आपका इंटरव्यू अच्छा होगा। बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल, और वो भी फिर कंसीडर करते कि नहीं बच्चा फ्लुएंट है, उन चीज़ें आपका फ्लो में निकलती हैं तो फिर प्रॉब्लम नहीं होती है उनको।
हम्म। वो उन्हें लग रहा है कि वो नेचुरल है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
तो उसमें ये था कि इंटरव्यू उस इंटरव्यू ये था डिफरेंस। अब कंप्लीट डिफरेंस ऐसा आता है कि एसएससी का बच्चा ये देखता है कि यहाँ पे टाइमिंग का इशू होता है, यहाँ प्री तो बहुत जल्दी हो जाता है, एक घंटे में सौ क्वेश्चन, बट यहाँ मेंस बैंकिंग में मेंस का इशू क्या होता है कि टाइम तो बहुत है, क्वेश्चन बहुत सिलेक्टिव करने।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
मैं मेन डिफरेंस एसएससी और बैंकिंग में ये था कि एसएससी में क्वेश्चन आपको पिक करने, पिक उतना नहीं करने, छोड़ने के लिए थोड़ा सा आपको स्पेस मिलेगा, बाकी आप ज़्यादा उसमें छोड़ने का कोई स्पेस है नहीं।
बिल्कुल।
बट बैंकिंग में आपको ये पता होना चाहिए कौन सा क्वेश्चन लीव करना है, because the most important thing.
हम्म। ध्यान से सुनिए भाई, जितने भी हमारे एस्पायरेंट हैं, शिवम की बातों को बहुत ध्यान से सुनिए, बिकॉज ये मेन पॉइंट है। आप अगर एसएससी के देख रहे हो तो प्री में और मेंस में दोनों जगह लगभग एक पैटर्न चल रहा है, राइट।
जी बिल्कुल बिल्कुल
मेंस में भी आपके पास इंग्लिश में 120 मिनट्स में 200 क्वेश्चंस हैं, यानी नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा हैं, टाइम कम है।
क्वेश्चन होते हैं,
बट वहीं बैंकिंग के मेंस में कहानी बदल जाती है, यहाँ 35 क्वेश्चन के लिए 40 मिनट है, जबकि प्री में लगभग मोर और लेस सेम केस है।
बिल्कुल बिल्कुल सेम टाइमिंग रहती
तो ये फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल।
जी। तो उसमें ये होता है कि आपने अगर चीज़ें कोर बेसिक से नहीं पढ़ी हैं तो प्रॉब्लम आती है कि वो ट्रिक वाली चीज़ अच्छी है, बट जब मेंस की बात बैंकिंग में आती है तो वो ट्रिक वाली फिर चीज़ भूलनी पड़ जाती है, क्योंकि आपको पता है आपको क्वेश्चन सेलेक्टिव करना है, बहुत सेलेक्ट क्वेश्चन Question selection is the most important thing in banking, क्योंकि अगर वो नहीं कर पाए तो ये समझिए फिर प्रॉब्लम होगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आप एक पजल करने बैठे आपसे नहीं हुई,
बिल्कुल। और जज्बाती अगर हो गए आप पेपर में, <laughs> ईगो पे नहीं लेना, मतलब मुझसे कैसे नहीं होगा, मुझसे कैसे नहीं होगा।
ईगो पे नहीं लेना, ईगो पे ले नहीं सकते, कैसे नहीं हुई ये तो नहीं।
मैं बार बार ये कहता हूँ कि कभी भी जज्बाती मत हो, कुछ ऐसा नहीं होने वाला कि राष्ट्रीय स्तर पे आपके नाम की घोषणा हो गई कि नहीं ये वाला क्वेश्चन तो इन्हीं ने किया है। भाई वेटेज है, it's all about the selection of right questions, because being a manager, because you are managing a situation, you are supposed to invest your time and intelligence in such a manner so that you could get maximum output out of that, right?
जी जी
वही तो टेस्ट कर रहे हैं वो। कोई भी एप्टीट्यूड टेस्ट आपकी मानसिक योग्यता परीक्षा है, that how do you perform in a pressurise situation. जो भी ज्ञान है उसका सही जगह, सही तरीके से, सही समय में इस्तेमाल करो और रिजल्ट लेके आओ। बहुत अच्छी बात। हम्म।
जी, तो बस यही ये मेजर डिफरेंस होता है क्वेश्चन सिलेक्शन एंड वहाँ बल्क में आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, बिकॉज वहाँ उसके बिना सिलेक्शन है नहीं, यहाँ सिलेक्टिव क्वेश्चंस के बिना सिलेक्शन नहीं है, ये चीज़ है।
हम्म, सेलेक्टिव क्वेश्चन करना, बिल्कुल। सो, अब हम जानना चाहेंगे मतलब करियर विल की जर्नी आपकी कैसी रही, किस तरीके से इसने मदद की, और जैसे कि आपने पीछे भी ये डिस्कस किया कि जो कोविड का टाइम था, जो कि जाहिर तौर पे हम सभी के लिए एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन थी, उस दौरान आपने, अ, आप करियर विल से जुड़े और उसका पूरा यूटिलाइजेशन किया, तो कौन-कौन से कोर्सेज लिए आपने, कैसी करियर विल के साथ जर्नी रही, वो थोड़ा सा बताएं।
मैंने मेरा जो एक्सपीरियंस था, मैंने मेरे फ्रेंड ने मुझे सजेस्ट किया था कैरियरविल, एंड देन मैंने 2019 में स्टार्ट किया कैरियरविल से पढ़ना।
हम्म।
सबसे पहला कोर्स जैसा मैंने आपको पहले बताया आप ही का लिया था, उसके बाद गगन सर का लिया। आपके कोर्स मैंने इंग्लिश स्पेशल भी लिया था, एंड देन वोकैब का लिया, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन लिया, एंड देन मेंस मेरा एस्पायर, मैं उस टाइम उस ईयर में सीजीएल नहीं एस्पायर किया था मैंने, फिर भी मैंने मेंस लिया जस्ट फॉर नॉलेज कि कुछ सीखने को नया मिलेगा।
हम्म। हम्म। ओके। और कॉम्प्रिहेंशन स्पेशल भी लिया था आपने, तो मतलब एक तरह से मेरे पांच, पांचों कोर्सेज सारे ले लिए आपने बैंकिंग ज्ञान बढ़ाने के लिए।
जी जी बिल्कुल लिया था कॉम्प्रिहेंशन स्पेशल जी। उसके बाद बैंकिंग स्पेशल भी लिया मैंने नेक्स्ट ईयर। जी बैंकिंग स्पेशल भी लिया। बहुत कुछ सीखने को मिला, कंटिन्यूअस लर्निंग थी कि एक के बाद एक नई चीज़। हर कोर्स में ऐसा कुछ नहीं था कि कोई कोर्स ऐसा लगे कि हाँ ये पढ़ चुका हूँ, ऐसा कुछ बिल्कुल नहीं था।
रेपिटेशन है।
हर चीज़ में हर चीज़ लग रही थी कि नहीं इसमें ये चीज़ इंप्रूव हुई और क्लियरली दिख रहा था कि ये इम्प्रूवमेंट हुआ।
हम्म।
और मैथ्स में भी जैसा मैंने कहा गगन सर का लिया, उनका भी मैंने मेंस का बैच लिया ताकि मैं और एक्सप्लोर कर सकूँ अपनी मैथ्स को।
हम्म।
तो ये पूरा जर्नी थी। एंड बुक्स वगैरह मैं लेता ही रहता था, गगन सर की बुक्स थी एंड उससे पहले मैं राकेश यादव सर की बुक्स के, अम, लगाता था, सॉल्व करता था, क्वेश्चन सॉल्व करता था। काफ़ी हेल्प मिली मुझे। और जो ये चेंज करना था मुझे, ये चेंज में मुझे बहुत डिफरेंस मिली। बैंक से एसएससी से बैंक में मुझे जाने में जो चेंज था, जो लग रहा थोड़ा सा हेजिटेशन था, वो हेजिटेशन कब ब्रिजअप हुआ कि नहीं ठीक है, पता ही नहीं लगा कि वो कब ब्रिजअप हो गया चीज़।
हम्म। पता ही नहीं लगा वो ब्रिज। हम्म।
तो ये चीज़ बहुत अच्छी थी इस चीज़ के लिए।
ओके।
तो आपको लग रहा है कि मतलब करियर विल अपने विजन में सफल हो रहा है?
एब्सोल्युटली सर, इतनी नॉमिनल फीस में, क्योंकि मैंने कानपुर में भी कोचिंग की, बट मुझे एग्जैक्ट डिफरेंस पता है क्योंकि मैंने पहले भी एक्सपीरियंस दूसरी कोचिंग में कर चुका था और मैंने यहाँ किया, तो बहुत अच्छा एक रहा फेज रहा कि हाँ ये चीज़ मैंने पढ़ी।
हम्म। हम्म बिल्कुल।
और कंटिन्यूसली मैं ऐसा नहीं कि मैं रुका, मैंने उसके बाद भी अपने सिलेक्शन के बाद भी मैं कोर्सेज बाय कर रहा हूँ।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
जी, उसके बाद कोर्सेज बाय, अब आगे के लिए जो मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ उसके लिए कोर्सेज बाय कर रहा हूँ। बट मैं एक, मेरा मन था कैट का कोर्स लेने के लिए, बट वो जस्ट बिकॉज ऑफ एग्जाम मैं ले नहीं पाया।
हम्म।
मुझे बहुत अच्छा वो कोर्स लग रहा था।
नहीं, अभी कैट की वीओडी में लॉन्च करूँगा तो आप एनरोल हो जाइए।
ओके, डेफिनेटली सर, वो तो मैं ज़रूर लूँगा। वो एक एक्सप्लोर होता है, चीज़ें आप एक्सप्लोर, आप नया नया लर्न कर रहे थे चीज़ों में तो अच्छा लगता है वो चीज़ें, लगता है कि नहीं आप कुछ गेन कर रहे हो, पर्सनैलिटी इंप्रूव हो रही है, एग्जाम्स तो क्लियर होते ही जा रहे हैं।
नहीं मतलब मुझे भी ये सुन के बहुत अच्छा लगता है बिकॉज हर कोर्स को क्यूरेट करने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है मुझे बिकॉज मैं कई कैटेगरीज में लेके आता हूँ और मेरी ये कोशिश हमेशा रहती है कि भाई हर तरह के जो स्टूडेंट्स हैं, एस्पायरेंट हैं, उनका भला हो। और आप जैसे हो जाएं तो फिर और अच्छी बात है, जो बच्चा मतलब पहले स्टेप से शुरू करके और उसको लगातार उसकी भूख बढ़ती जा रही है और उस हिसाब से उसको खुराक मिल रही है, तो हमें बड़ा संतोष होता है कि नहीं भाई हम सही दिशा में काम कर रहे हैं। तो बहुत अच्छा लगा और मुझे लग रहा है कि आपके साथ जो ये हमारी बातचीत हुई है, ये जो लाखों स्टूडेंट्स करियर विल परिवार के साथ जुड़े हुए हैं, पूरे देश से जुड़े हुए हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी इंस्पिरेशन है शिवम। और आपको बहुत बहुत बधाई आपके उज्जवल भविष्य के लिए। आप, मुझे पूरा विश्वास है कि आप कुछ बहुत बड़ा करेंगे, क्योंकि अभी आपकी उम्र कुछ भी नहीं है और आपने इतनी सफलताएं प्राप्त की हैं। और जो आपका खास तौर से जो एटीट्यूड है कंटिन्यूअस लर्निंग का, ये आपको काफ़ी ऊंचाई तक ले के जाएगा। तो मेरी तरफ से, करियर विल पूरे परिवार की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई।
तो, तो इस चीज़ में मैंने, मैं आगे करता रहूँगा और सीखता ज़रूर रहूँगा। ये चीज़ मैंने आपसे ही सीखी कि learning is the best thing, continuous learning is the best thing, कभी रुकना नहीं है, क्योंकि अगर रुक गए तो वहां पे आप स्टॉप हो जाओगे, और स्टॉप होने के बाद फिर वो चीज़ होती है ना, लोहा जो पड़े पड़े कुछ भी कर लो जंग लग ही जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इससे अच्छा है कि आप कंटिन्यूस लर्निंग करते रहो और अपनी पर्सनैलिटी को इम्प्रूव करते रहो।
वो सेइंग है ना कि used key is always bright, तो वही अगर वो उसमें चल रहा है, बिकॉज हम जो भी एस्पायरेंट हैं यहाँ पे, हम मेंटल स्टेमिना के लिए काम कर रहे हैं। अभी हमारे खिलाड़ी जो हैं ओलंपिक्स में इतना अच्छा प्रदर्शन किया, पैरा ओलंपिक्स में मेडल्स ओलंपिक्स से भी ज़्यादा इस बार आ रहे हैं, और तो वहाँ पे काम क्या है, वहाँ पे फिजिकल स्टेमिना चाहिए, और जाहिर तौर पे मेंटल स्टेमिना उस सेंस में कि भाई उन्हें भी प्रेशर झेलना है, इतने देशवासियों की उम्मीदों का प्रेशर जीतना है। तो हमारे यहाँ यहाँ पे फिजिकल वो वाला तो नहीं है, जाहिर तौर पे जो इस एग्जाम्स में फिजिकल टेस्टिंग है वहाँ पे तो है, बट इन नौकरियों में मेंटल स्टेमिना आपकी ज़्यादा चाहिए। और ख़ास तौर से जो एक स्कूली पढ़ाई लिखाई है हमारी, आ, उसकी एक बड़ी सी दिक्कत रही है रोट लर्निंग वाली, और उसमें दिमागी ताकत हमारी काफ़ी हद तक कमज़ोर हो जाती है। और फिर जब आप इस प्रिपरेशन में आते हैं, यहाँ पे आपको critical thinking, analytical thinking, logical thinking, aptitude बेहतर करना, तो बहुत सारे, हाँ, बहुत सारे बच्चों के लिए एक ब्लो होता है ये कि ये क्या हो गया यहाँ पे। लेकिन जिस बच्चे को ये गणित समझ में आ गई कि यार ये तो इंजॉयमेंट है, एक्चुअली एप्टीट्यूड टेस्ट का प्रिपरेशन आपके लिए इंजॉयमेंट है। आ, आपने शायद अभी तक प्रेशर में पढ़ाई की थी कि भाई मेरा, मैं कॉमर्स से हूँ या मैं आर्ट्स से हूँ, साइंस से हूँ, इंजीनियरिंग से हूँ, एग्ज़ाम पास करना है। बट जब आप यहाँ पे आते हैं तो आप फिर से वही सारी चीज़ें जो दसवीं तक पढ़ी हैं आपने, स्कूल के दिनों में रटी थी, यहाँ आप समझते हैं और समझने के बाद उसका एप्लीकेशन करते हैं तो आप एंजॉय करते हैं प्रोसेस को। एंड वही है कि enjoyment is the key, right. आप एक्सेल तभी करेंगे जब आप इस प्रोसेस को एंजॉय करेंगे। और करियर विल का परिवार आपके साथ हमेशा है, राइट। हमारी पूरी टीम, हमारे सारे रिस्पेक्टेड फैकल्टी मेंबर्स सब लगे हुए हैं इसी मिशन के लिए कि भाई आपका सिलेक्शन हो, आप आपका जो भी सपना है आप उस सपने को ज़रूर प्राप्त करें। बहुत बहुत बधाई आपको फिर से शिवम, धन्यवाद। सो, शिवम के साथ ये जो इंटरव्यू आपने सुना, मुझे पूरा विश्वास है कि हमारे जो भी विद्यार्थी हमारे साथ जुड़े हुए हैं या जो भी इस पर्टिकुलर इंटरव्यू को देखेगा, उसके लिए बहुत सारे इंस्पायरिंग लाइफ लेसन्स हैं। पूरा इंटरव्यू आपने देखा ही लिया है। मैं बस जस्ट यहाँ पे कुछ की टेक अवेज की बात करना चाहता हूँ जिससे आपको वो सारी इंपॉर्टेंट बातें याद रह जाएं, जो कई बार हम बड़े क्लीशेड लेके चलते हैं। बच्चे इंग्लिश की क्लासेस में बोलते हैं कि सर मैं तो यूपी बोर्ड से आता हूँ, हिंदी बैकग्राउंड का हूँ, मुझसे इंग्लिश कहाँ होगी। या कई बार बहुत सारे बच्चे उन एग्ज़ाम्स की तरफ चले जाते हैं जिनमें इंग्लिश पूछी ही नहीं जाती, जस्ट इस डर की वजह से। तो यहाँ आपके सामने शिवम थे, आ, जो हिंदी माध्यम से पढ़े, यूपी बोर्ड से पढ़े वो, और उसके बाद उन्होंने इतनी सफलताएं अर्जित की। और ख़ास तौर से जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो है 21 साल की उम्र में, और वो कैसे कर पाए वो भी आपको पता है। लगातार डेडिकेशन, लगातार डेडिकेशन, अपना जो कहते हैं ना कि परसिवरेंस के साथ वो हार्ड वर्क उनका चलता रहा, मेहनत चलती रही। और एक्चुअली ये जो हार्ड वर्क टर्म है ये भी बड़ा क्लीशेड है। जब आप किसी चीज़ को एंजॉय करते हैं तो वो हार्ड वर्क नहीं लगता, यू नो, ये रिलेटिव अंडरस्टैंडिंग है। जैसे आप देखो कि भाई आप किसी का इंतज़ार कर रहे हो, मान लो पाँच बजे आपने समय मुकर्रर किया किसी से मुलाकात करने के लिए और आप पहुंच चुके हैं पौने चार पे। अब वो पंद्रह मिनट बड़ा लंबा समय आपको लग रहा होता, घड़ी बार बार देख रहे हो कब आएंगे वो जिनके दीदार का बड़ा इंतज़ार है आपको। लेकिन जैसे ही पाँच बजे वो आए और सपोज पाँच से सात आपकी मुलाकात का समय था, जब वो दो घंटे बीतते हैं तो हम क्या कहते हैं, यार पता ही नहीं लगा ये दो घंटे कैसे बीत गए। क्यों? क्योंकि उन दो घंटों को आपने एंजॉय किया है। तो जब आप किसी भी प्रोसेस को एंजॉय करते हैं तो ना तो वो कभी आपको हार्ड वर्क लगेगा, ना कभी मेहनत लगेगी, वो वो लगेगा कि ये तो बहुत प्यार से निकल गया। और अगर आप एंजॉय नहीं कर रहे तो पंद्रह मिनट भी बड़ा <laughs> लंबा समय है। तो हमारे जितने भी एस्पायरेंट हैं, आप किसी भी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सभी से सिर्फ यही गुजारिश है, कि जब आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन शुरू करें, then start enjoying this process. That is the most important thing. If you are enjoying the process, you will definitely excel. Nobody can stop you. आपको कोई भी नहीं रोक सकता। अब मैं इतनी मेहनत करके इतने सारे रेंज, अ, कोर्सेज लेके आता हूँ आपके लिए, और शिवम ने आपको साफ बताया कि सभी के कंटेंट अलग-अलग होते हैं, उनमें मेहनत करता हूँ क्योंकि भाई मुझे पता है कि हर एक एग्ज़ाम के लिए किसकी ज़रूरत है। और बच्चा अगर सिंसियर है, शिवम की तरह एक साल में इन्होंने 4 से 5 मेरे कोर्सेज बाई किए, और भी जिन जिन जगहों से वो पढ़ सकते थे उन्होंने पढ़ाई की और इस तरह की सफलता उन्होंने प्राप्त की। तो, अ, इसी के साथ आज का मैं इंटरव्यू ये समाप्त करता हूँ, और इस तरह के इंटरव्यूज़ हम आपके लिए लाते रहेंगे बिकॉज, अ, करियर विल के ब्रांड एम्बेसडर आप ही हैं। हम ज़्यादातर मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग पर खर्च नहीं करते, आपको पता है, लेकिन हमारे सफल स्टूडेंट्स की संख्या इतनी ज़्यादा है कि वो खुद एडवर्टाइज़ करते हैं। जैसे शिवम ने बताया, उन्हें भी उनके एक दोस्त ने इसके लिए रेकमेंड किया था, उनके मित्र ने रेकमेंड किया था। तो आप इस जर्नी को आगे बढ़ाते रहिए, सफल होते रहिए। और जब भी आसपास, जैसे शिवम गुड़गांव में थे तो उन्होंने मैसेज किया तो मैंने इन्हें बुला लिया। देश के कोने-कोने में स्टूडेंट्स हैं, तो जब भी आपको मौका लगे आप हमारी टीम से कांटेक्ट करें, अपनी जर्नी शेयर करें, बिकॉज ये आपकी भी गुरुदक्षिणा होगी आपके सभी गुरुओं के लिए जो इस प्लेटफॉर्म पे हैं। और जाहिर तौर पे वो बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी एक इंस्पिरेशन होगा कि उन्हीं के बीच का एक साथी जो है वो सफल हुआ है, तो वो भी सफल हो सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much for watching this video. Thank you.